हेलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का live session, lakshya 200 का mains का दूसरा live session. ठीक है, आज के सेशन में देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप वेबसाइट से लॉगिन करके पीडीएफ अपनी डाउनलोड करिए। ठीक है, पीडीएफ जो डिस्कस करेंगे हम आज उसमें वैरायटी ऑफ क्वेश्चन होंगे, यानी नंबर सिस्टम के कुछ एक क्वेश्चन, कुछ एक क्वेश्चन ऐसे हैं जो मिसलेनियस हैं, कुछ डेसिमल्स के हैं, कुछ अलजेब्रा के हैं। ठीक है, अलग अलग टाइप के क्वेश्चन उसके अंदर है। यानी मैं कोशिश करूंगा आगे भी इसी तरीके से कि मिक्स पीडीएफ आपको दी जाए। ठीक है, क्योंकि मिक्स पीडीएफ के अंदर ये रहता है कि सभी टॉपिक्स पे हमारा दिमाग चलता है एक साथ। ठीक है, ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर आप एक ही चीज़ कर रहे हैं। तो आज का सेशन स्टार्ट करेंगे, एक एक करके मैं सभी क्वेश्चन का आंसर करूंगा। क्वेश्चन आपके पीडीएफ में है, मैं केवल सॉल्यूशन पार्ट डिस्कस करूंगा। उसके बाद लास्ट में आपकी जो भी क्वेरी है या जो भी प्रॉब्लम है आप पूछ सकते हैं। अभी बात नहीं करेंगे, ठीक है, बात करेंगे लास्ट में। पहले सबसे पहले आज की पढ़ाई शुरू करते हैं, आज का सेशन शुरू करते हैं, जिसमें बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके अट्ठारह में इसको लेकर। ठीक है, तो अट्ठारह में इसको लेकर कई क्वेश्चन ऐसे भी हैं इनमें से जो सत्रह mains में आपके सेम टू सेम आए थे। तो हम यही देखेंगे कि अट्ठारह mains में ऐसे क्वेश्चन कौन से हैं एक्सपेक्टेड जो बन सकते हैं स्पेशल इस टॉपिक पर। ठीक है, आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन दे रखा है s equals to ten की power thirty two plus two three, S के अंकों का योग निकालना है। देखिए आराम से बैठ के आज आपको देखना है बिल्कुल। ठीक है, पीडीएफ आपके पास है, सॉल्यूशन पार्ट आपको ध्यान से देखना है, कोई नोट्स वोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, आपके पास ही रहेगा ये सेशन। ठीक है, आराम से दोबारा से देखिएगा, कुछ एक पार्ट नहीं समझ आता है तो। Sum of digit of S निकालना है आपको, जो कि 97, 103, 100 और 106 ये आपको दे रखा है। ठीक है, अब आप देख सकते हैं, देखिए सबसे पहली बात, अगर मैं एक बेसिक सी बात बोलूं आपको कि टेन प्लस टू ये होता है ट्वेल्व। ठीक है, टेन की पावर वन प्लस टू, जिसे आप तीन से डिवाइड करेंगे तो चार आ जाएगा। अगर मैं बोलता हूँ टेन की पावर टू प्लस टू, ये हो गया आपका एक सौ दो, जिसे आप तीन से भाग करेंगे थर्टी फोर आ जाएगा। ठीक है, आगे आप देखते हैं दस की पावर तीन प्लस दो, एक कोरिलेशन पे क्वेश्चन है, बेसिकली कोरिलेशन आपको बनाना है, तो इसको आप लिख सकते हैं थ्री थर्टी फोर। अब कोरिलेशन क्या हो गया इसके अंदर आप देख सकते हैं, जब पावर एक थी तो एक भी बार तीन नहीं था, जब दो थी तो एक बार तीन था, जब तीन थी तो दो बार तीन था, और चार तो फिक्स ही है। तो अगर ये पावर होती टेन की power thirty two plus two, तो इसके अंदर थ्री कितनी बार आ जाता, इससे एक कम यानी थर्टी वन टाइम्स, और लास्ट में क्या आ जाता फोर। तो थर्टी वन इंटू थ्री क्या हो गया ninety three plus four ninety seven.
तो नाइन्टी सेवन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी नाइन्टी सेवन आंसर आ जाएगा। तो देखिए अच्छा क्वेश्चन था, कॉन्सेप्ट बेसिकली कोरिलेशन है, कोरिलेशन से आपको क्वेश्चन करना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन आपके सामने है। अब ये बोल रहा है, देखिए ये वो क्वेश्चन था सत्रह मेंस में सेम टू सेम आया था, मैंने क्लास में ही कराया था, ठीक है। लार्जेस्ट प्राइम फैक्टर निकालना है इसका। अगर मैं देखता हूँ थ्री की पावर थर्टीन कॉमन लेता हूँ तो ये बचेगा three plus one minus twelve. इसे आप इस तरीके से लिख सकते हैं। फोर इसमें भी आ रहा है, फोर इसमें भी आ रहा है, ठीक है। अब आप देखते हैं फोर दोनों में आ रहा है, तो आप लिख सकते हैं फोर इंटू थ्री की पावर थर्टीन माइनस थ्री, और इसी को आप लिख सकते हैं ट्वेल्व इंटू थ्री की पावर ट्वेल्व माइनस वन, ठीक है। इसी को आप लिख सकते हैं ट्वेल्व इंटू थ्री की power six minus one, twelve into three की पावर सिक्स प्लस वन। अब अगर मैं फॉर्मूला लगाता हूँ A cube minus B cube और A cube plus B cube का, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व इंटू तीन का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, इंटू तीन का स्क्वायर, ये आ जाएगा A square plus B square plus A B, ठीक है, ये आ गया। इसी तरीके से आप इसे देखते हैं, तीन का स्क्वायर प्लस वन, तीन की पावर चार माइनस एक प्लस एक का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर। सबसे बड़ा प्राइम फैक्टर देखना है आपको, अभाज्य संख्या इक्यासी और एक बयासी, बयासी, बयासी माइनस नौ सेवेंटी थ्री। और ऑप्शन अगर आप देखते हैं, ऑप्शन में से सेवेंटी थ्री सबसे बड़ा नंबर है जो यहाँ पर है, तो क्वेश्चन करने के लिए आपको यहाँ तक जाना पड़ेगा। एक्सेप्शन क्वेश्चन है, पहले से किया हुआ है तो आराम से हो जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चन लगभग वैसे ही हैं जो आपको पहले से किए होने चाहिए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर देखते हैं थर्ड। थर्ड क्वेश्चन देखिए, अच्छा क्वेश्चन है काफी। क्वेश्चन को बस ध्यान से लैंग्वेज पढ़नी है। पेपर में जब हम बैठते हैं ना, काफी सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका स्पेसिफिक कोई टॉपिक नहीं होता कि ये इस टॉपिक से है, तो वो चीज़ हमें देखनी पड़ेगी, ठीक है, कि ऐसे क्वेश्चन की तैयारी पहले से करनी पड़ेगी, क्योंकि अब आप मेंस के लिए जा रहे हैं और आपने बोला कि भाई lakshya 200 बैच ज्वाइन किया मैंने, तो lakshya 200 बोलने से नहीं होगा, उसके लिए काम करना पड़ेगा। अगर आप देखते हैं, एक फल वाला है जिसके पास एक क्रेट है जिसके अंदर एक ब्रूज्ड एप्पल है हर चालीस एप्पल्स में से, यानी ब्रूज्ड एप्पल यानी जिसपे चोट लगा हुआ है, दागी है जो एक तरीके से, ठीक है, इंग्लिश में आप वर्ड पढ़ते हैं ये। तो ये बोलता है कि चालीस में से एक जो है ब्रूज्ड एप्पल है। क्वेश्चन स्टार्ट करना है लास्ट से। अगर आप देखते हैं लास्ट के अंदर कि नौ नौ एप्पल ऐसे हैं जिसे बेचा नहीं जा सकता, और स्टार्टिंग में आपको दे रखा है चार में से तीन जो है बेचे नहीं जा सकते। अगर चार दागदार सेब हैं तो तीन सेब उसमें से बेचे नहीं जा सकते। तीन की वैल्यू नौ दे रखी है, चार की आ जाएगी बारह, ये आ जाएगा टोटल ब्रूज्ड एप्पल। आगे क्या कह रहा है कि चालीस में से एक ब्रूज्ड है, ये ब्रूज्ड एप्पल है, ये टोटल है, और एक की वैल्यू अगर बारह है, चालीस की वैल्यू आपको निकालनी है जो कि चार सौ अस्सी हो जाएगी, फोर एटी आपका आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन ध्यान से करने वाला है। देखिए क्वेश्चन लैंग्वेज में बड़ा जरूर है और ये मिसलेनियस टाइप का क्वेश्चन है जो आपको पहले से किया होना चाहिए। लास्ट से हमने शुरू किया, आपने देखा कि नौ बेचे नहीं जा सकते थे, ठीक है, टोटल ब्रूज्ड एप्पल जितने भी आपके पास थे उसमें से नौ नहीं बेचे जा सकते। उसने बोला जो नहीं बेचे जा सकते और जो टोटल है उनका अनुपात है तीन चार, तो तीन की वैल्यू अगर नौ हो गई तो चार की बारह हो गई, यानी बारह जो एप्पल ऐसे हैं जो ब्रूज्ड हैं, ठीक है। दूसरा रेशियो दे रखा है आपको इसका एक अनुपात चालीस, एक की वैल्यू अगर बारह आ गई तो चालीस की चार सौ अस्सी आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। अब देखिए क्योंकि आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो कोशिश करिए क्लास भी जब आप घर पे करते हैं तो वो जल्दी जल्दी करने की, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप एक एक स्टेप देख रहे हैं, एक एक स्टेप समझ रहे हैं। मैंने भी कोशिश ये करी है कि मेंस का जैसे बैच होना चाहिए उस हिसाब से यहाँ पर क्लास रखने की, ठीक है, कि पहला क्वेश्चन हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, आपको समझना है केवल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ क्वेश्चन। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान से समझना है। एन क्या है, छोटे से छोटी संख्या है जिसको ऐड करके दो हज़ार पंद्रह आता है, तो एन प्लस वन के अंकों का योग बताना है क्या होगा। यदि मैं आपसे एक सिंपल सी बात बोलता हूं कि भाई वह छोटी से छोटी संख्या बताइए, ठीक है, वह छोटी से छोटी संख्या बतानी है जिसके अंकों का योग सत्रह है। एग्जाम्पल लिया मैंने, जिसके अंकों का योग सत्रह है, ऐसे छोटा सा छोटा नंबर बताना है आपको। अब आप सोचते हैं इसमें कि ये नंबर छोटे से छोटा कब हो सकता है। ये नंबर छोटे से छोटा तब तब हो सकता है जब इसके अंदर नौ की संख्या ज़्यादा से ज़्यादा हो। अगर हम देखते हैं इसमें कितनी बार नौ आ सकता है, एक बार नौ आ सकता है, यानी एक संख्या तो नौ हो गई, बाकी बचा क्या आठ। आठ इसके आगे लगा सकते हैं, इससे पहले लगा सकते हैं, दो पॉसिबिलिटी है। और आप देखते हैं ये वो छोटी संख्या हो गई जिसके अंकों का योग सत्रह रहेगा, ठीक है, तो इसके अंकों का योग सत्रह रहेगा, ये छोटी से छोटी संख्या हो गई। तो सेम यही कॉन्सेप्ट आगे ले जाएंगे, छोटी से छोटी संख्या, ठीक है, जिसके अंकों का योग दो हज़ार पंद्रह है। अगर मैं इसे नौ से भाग करता हूं तो बचता है आठ। वो कैसे, वो आपने ds concept में पढ़ा है। ds concept क्या होता है, इसके अंकों का योग जो होगा वो नौ से भाग करने पर शेषफल होगा। तो इसके अंकों का योग आठ हो गया।
ठीक है, अब आप देखते हैं कि जो नंबर बनेगा इस तरीके से बनेगा, ये nine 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 और ये आठ आ गया, ये इतने नंबर ऑफ नाइन आ गए और स्टार्टिंग में एट आ गया, जैसे यहाँ पर आ रहा था, ये एट और ये नाइन। ठीक है, अब ये क्या आ गया, एन आ गया। अगर मैं एन प्लस वन निकालता हूँ तो देखिए क्या आएगा, आप इसमें प्लस वन कर देंगे, प्लस वन कर देंगे तो सब जीरो हो जाएगा और यहाँ पर क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। ठीक है, तो एन प्लस वन के अंकों का योग आपको निकालना है, अंकों का योग कितना हो गया, नाइन हो गया, नाइन आपका आंसर हो जाएगा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, जब तक आप दिमाग से नहीं पढ़ेंगे LAKSHya 200 बहुत मुश्किल है। दिमाग से पढ़ना है केवल समझ के, और सभी वैरायटी पे काम करना है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन और भी बढ़िया है, पांचवा क्वेश्चन, टेन की पावर आर माइनस वन, इसके अंकों का योग चार हजार सात सौ सात है। ठीक है, तो आपको निकालना है आर की वैल्यू। आर की वैल्यू के ऑप्शन दे रखे हैं आपके सामने, चार सौ सतहत्तर, पाँच सौ बत्तीस, पाँच सौ तेईस, सात सौ चार, ये मैंने लिख लिए। ठीक है, अब आपको एक सिंपल सी बात ये पता होगी, अगर टेन की पावर कुछ लिखा है और माइनस वन है तो उसमें सारे नाइन आते हैं। जैसे कि अगर आपने देखा टेन की पावर वन माइनस वन नाइन आ गया, टेन की power two minus one double nine आ गया, टेन की power three minus one triple nine आ गया। तो आप देख सकते हैं जितने नंबर ऑफ, जितनी पावर होगी यहाँ पर उतने नौ आ जाएंगे। यानी ये जो नंबर है केवल और केवल नौ से बनेगा। अगर मैं नौ से भाग कर देता हूँ इसे, अगर मैं नौ से भाग किया तो ये आ गया नौ पंजे, ठीक है, और दो तीन, दो तीन कैसे लिख दिया मैंने, डायरेक्ट ही लिख दिया, क्योंकि मैंने देखा लास्ट में सात आना है। नौ के साथ सात कब आएगा, जब लास्ट में तीन होगा, सात के साथ तो नहीं आएगा, दो के साथ भी नहीं आएगा, चार के साथ भी नहीं आएगा, तो पाँच सौ तेईस मैंने सीधा लिख दिया, उसके लिए डिवाइड नहीं किया। पर इस बात का मतलब क्या है, इस बात का मतलब ये है कि अगर आप टेन की पावर आर माइनस वन लिखेंगे तो इतनी बार नौ आ जाएगा, पाँच सौ तेईस बार। और अभी हमने लॉजिक निकाला यहाँ से कि जितने नौ होंगे उतनी ही पावर होगी, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच सौ तेईस आ जाएगी। पाँच सौ तेईस आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छठा क्वेश्चन। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपके सामने है।
ठीक है, अब क्वेश्चन आपका एक कॉन्सेप्ट पे है जिसका नाम होता है स्क्वायर मिरर्स। अगर आप में से किसी ने नहीं सुना है तो ध्यान रखिए, और क्वेश्चन हो सकता है आपका दो तरीके से। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन ऐसे हैं कि हम डेली रूटीन में तैयारी तो कर लेते हैं, पर काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे बचे रह जाते हैं जो हमें एग्जाम में सेम टू सेम मिलते हैं, जो सिलेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, स्क्वायर मिरर्स का मतलब क्या है, देखिए जैसे कि ये नंबर है सेवन नाइन का स्क्वायर प्लस सिक्स टू का स्क्वायर। अगर मैं इसका स्क्वायर निकालता हूँ फोर्टी नाइन, इसका स्क्वायर निकालता हूँ छत्तीस, टोटल करता हूँ एटी फाइव, नाइन का स्क्वायर मैं देखता हूँ एटी वन, टू का स्क्वायर मैं देखता हूँ फोर, तो ये भी एटी फाइव आ गया। अगर कोई कंडीशन आपके सामने इस तरीके से कि ये पहले नंबर का स्क्वायर, ये पहले नंबर का स्क्वायर दोनों को ऐड करके जो आ रहा है, ये दोनों को ऐड करके बराबर आ रहा है, तो आप क्या करेंगे, नंबर को मिरर इमेज बना देंगे, यानी सेवन नाइन की जगह nine seven plus six two की जगह ट्वेंटी सिक्स, तो नाइन्टी सेवन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर, जो कि आपका हो जाएगा बी ऑप्शन, बी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, दूसरा आप जो इस चीज को कर सकते थे वो किस तरीके से कर सकते थे, आप ds concept लगा सकते थे। ठीक है, ds concept किस तरीके से लगाते, आपने देखा नौ को तो आप जीरो ही ट्रीट करते हैं, सात का स्क्वायर हो गया उनचास, उनचास का मतलब चार, आठ का स्क्वायर चौसठ, चौसठ का मतलब एक। ठीक है, अब आपने देखा एक हो गया, चार हो गया, जिसके अंकों का योग पांच होगा। देखिए आपको पता है मैं इस तरीके से बहुत कोशिश करता हूँ कि आपको डायरेक्ट समझ आए, तो आपको यही करना है मेंस के लिए। तो इसके अंकों का योग पांच आ गया। मैं इधर देखता हूँ, ये नौ है, नौ का स्क्वायर हो गया, तो नौ इसमें है, स्क्वायर है तो ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा क्योंकि नौ आ जाएगा, तो यानी नौ आ गया इसके अंकों का योग। इसका और इसके अंकों का योग समान रहेगा, वो करने की जरूरत नहीं है क्योंकि नंबर आगे पीछे ही तो हुआ है, उससे अंकों के योग पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इधर मैं देखता हूँ सात का स्क्वायर उनचास यानी चार, इधर आप देखते हैं नौ, तो ये चार मिलेगा। इधर आप देखते हैं पाँच का स्क्वायर पच्चीस यानी सात और एक का स्क्वायर यानी एक, ये आपको आठ मिलेगा। तो ये ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। यानी स्क्वायर मिरर्स आपको नहीं भी पता ना तो भी आप आंसर कर सकते हैं इसका। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, देखिए ध्यान से देखना है आपको। ठीक है, ध्यान से इसलिए देखना है क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन आपको ना डराने के लिए जरूर दिए जा सकते हैं, पर डरना नहीं है, कॉन्सेप्ट पे टिके रहना है हमेशा। ठीक है, आइए देखते हैं क्या है। इसकी वैल्यू निकालनी है आपको, अब ऐसा नहीं है कि आप इस तरीके की चीज पहली बार देख रहे हैं और देख के ही आप डर गए कि पावर 2007 आ रही है, तो इसलिए क्लास में क्वेश्चन कराए जा रहे हैं कि आप समझें चीज़ों को, डरना बिल्कुल भी नहीं है। आइए देखते हैं क्या कह रहा है कि माइनस टू इसका सोल्यूशन है, यानी एक्स की जगह अगर आप माइनस टू रखेंगे तो ये इसे सेटिस्फाई करेगा। माइनस दस प्लस चार माइनस छः हो गया, ये हो गया minus two m by three, m की वैल्यू आप देखते हैं नाइन आ जाएगी, ठीक है। अब नाइन आ गई तो मतलब एम की वैल्यू नाइन इसमें पुट करेंगे, नौ का स्क्वायर हो गया इक्यासी, ग्यारह निन्यानवे और सत्रह, इसकी पावर दो हज़ार सत्रह, तो आप देख सकते हैं अट्ठानवे माइनस निन्यानवे माइनस एक माइनस एक की पावर रोड माइनस एक, तो माइनस एक आपका आंसर हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आठवां क्वेश्चन, सबसे पहले ऑप्शन लिख देता हूँ इसके, पाँच नौ सात ग्यारह। देखिए ये क्वेश्चन आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं और बना के भी कर सकते हैं। सबसे पहली बात ये कह रहा है कि पी क्यू और आर तीन लगातार ऑड संख्याएं हैं। जो भी क्वेश्चन इस टाइप का होता है ना जिसमें तीन चीज़ों के बारे में बात होती है, उसमें मैक्सिमम जगह हम ऑप्शन से प्रोसीड करते हैं। हम ये देखते हैं कि ज़्यादातर चीज़ें आपको ऑप्शन में गिवन होंगी। जैसे पी क्यू और आर तीन संख्या है तो हो सकता है इन तीन चारों में से तीन संख्या पी क्यू आर हो। पहली चीज़ वो बोल रहा है कि तीनों ऑड संख्या है, इसमें इसमें दो का अंतर, इसमें इसमें दो का अंतर। उसके बाद वो बोल रहा है three time P two time R से तीन कम है। एक चीज ये आ गई आपके पास, दूसरी चीज आ गई R minus P equal to four, equation आ गई। अब दो इक्वेशन को आप सॉल्व करके भी आंसर निकाल सकते हैं, और बेटर ये है कि अगर मैं ऑप्शन के थ्रू देखता हूँ, ठीक है, वैल्यू किसके निकालनी है आपको, आर की, ठीक है, वैल्यू आर की निकालनी है आपको। अगर मैं यही तीन नंबर ले लेता हूँ बाई चांस, पाँच सात नौ, ठीक है, वेरीफाई करना है केवल, आर का दो गुना इसका दो गुना यानी अट्ठारह, पी का तीन गुना यानी पंद्रह, बराबर आएगा किसके, तीन के। ये वेरीफाई हो गया, ठीक है। आप सात नौ ग्यारह लेके चेक कर सकते थे, वो वेरीफाई नहीं होगा। आर का तीन दो गुना करेंगे बाईस आ जाएगा, पी का तीन गुना करेंगे इक्कीस आ जाएगा, और ये तीन के बराबर नहीं है तो ये ऑप्शन आपका कट जाएगा, ठीक है। तो कई बार ऐसे क्वेश्चन में हम ऑप्शन के थ्रू चले जाते हैं, अदरवाइज आप इक्वेशन से भी बना सकते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, मीन निकालना है इसका।
ठीक है, अब देखिए दो तरीके से आप कर सकते हैं। अगर मैं पहली टर्म लेता हूँ एक, ठीक है, इसे आप लिख सकते हैं दो की पावर जीरो माइनस एक। अगर मैं लेता हूँ एक प्लस दो, इसे आप लिख सकते हैं दो का स्क्वायर माइनस एक। अगर मैं लिखता हूँ एक प्लस दो प्लस दो का स्क्वायर, ठीक है, आप लिख सकते हैं दो की पावर तीन माइनस एक। इस सम को ऐसी दो की पावर इकतीस तक अगर आप लेंगे तो आप लिख सकते हैं दो की पावर बत्तीस माइनस एक, ये इसका सम आ जाएगा, यानी इसको आप लिख सकते हैं दो की पावर बत्तीस माइनस एक। पर आपको सम थोड़ी निकालना है, आपको निकालना है एवरेज। एवरेज अगर आपको निकालना है, औसत निकालना है, वो होता है sum upon upon total number of terms. Total number of terms देखते हैं, बत्तीस हो गई, बत्तीस यानी दो की पावर पाँच, तो दो की पावर सत्ताईस से थोड़ा सा कम आ जाएगा, तो दो की पावर पच्चीस छब्बीस से दो की पावर सत्ताईस, इसके बीच में आपका आंसर हो जाएगा। यानी देखते हैं आपका सी ऑप्शन, सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। आप जीपी का फॉर्मूला भी लगा सकते थे, ऐसी बात नहीं है। ये चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कोरिलेशन पे क्वेश्चन ना कई बार आपको मिल जाता है, तो कोरिलेशन एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसे हम काफ़ी जगह लगाते हैं, जिसमें हमने बाहर से कुछ नहीं छेड़ा, कोई फॉर्मूला नहीं लगाया, केवल ये देखा कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है। अगर इसी को मैं जीपी सीरीज से लगाता हूँ तो वो भी लगा सकते हैं। अगर आप ध्यान से देखते हैं, जीपी सीरीज अगर लगाते हैं ए आर की power n minus one upon r minus one, sum लगाते हैं अगर, सम हो गया ए हो गई पहली टर्म, कॉमन रेशियो हो गया टू, एन हो गया thirty two minus one upon two minus one, तो ये सम आ गया आपका टू की power thirty two minus one, जो लास्ट केस में आया था। ये सेम वही करेंगे, एवरेज निकालना है तो टू की power thirty two minus one upon two की पावर फाइव, तो सत्ताईस से थोड़ा सा कम आ जाएगा, वो आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टेंथ क्वेश्चन मिसिंग है इसमें से, इलेवेंथ क्वेश्चन करेंगे। इलेवेंथ क्वेश्चन अगर देखते हैं तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है और एक ऐसे पैटर्न पे है कि अगर आपने पहले से किया हुआ है तो, तो आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आपको लगेगा ये तो मुश्किल सी सीरीज आ गई और आप घर से पढ़ के गए हैं आसान सी। अगर आप देखते हैं पैटर्न के अनुसार, अगर मैं देखता हूँ चार इंटू सात प्लस दो, ये एन है, ये है n plus three plus two. अगर मैं इस पैटर्न को सॉल्व करता हूँ तो पैटर्न मिलेगा n square plus three n plus two, यानी एन प्लस टू और n plus one. N plus two और एन प्लस वन क्या है? वो इसके बीच वाले दो नंबर हैं। एन के बाद क्या आता है? एन प्लस वन, उसके बाद क्या आता है? एन प्लस टू। तो यानी पूरी सीरीज को आप इस तरीके से लिख सकते हैं। अगर मैं देखता हूँ ध्यान से, सीरीज कहाँ से कहाँ तक है, ये हो गया आपका पाँच छः सात आठ एक सौ एक एक सौ दो। ऐसे ही मैं नीचे वाले में देखता हूँ, छः सात आठ नौ सौ एक सौ एक, छः से लेके एक सौ एक तक, छः से लेके एक सौ एक तक कट जाएगा, बचेगा क्या? पाँच सौ दस। तो पाँच सौ दस आपका आंसर हो जाएगा। अगेन चीज किस पे आई? पैटर्न ऑब्जर्वेशन पे, जो आप आज पढ़ रहे हैं मेन चीज यही पढ़ रहे हैं, पैटर्न को ऑब्जर्व करना है आपको। जो पैटर्न ऑब्जर्व किया जा रहा है उसके हिसाब से ही आपको क्वेश्चन बनाना पड़ेगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन हमेशा पहले से देखे जा सकते हैं। आइए देखते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसे मैं डायरेक्टली अगर लिखता हूँ, इसे मैं लिखता हूँ one square plus three square minus two square, ठीक है, plus five square minus four square plus last तक जाऊंगा दो हज़ार नौ का स्क्वायर माइनस दो हज़ार आठ का स्क्वायर अपॉन टू थाउजेंड नाइन। इसको मैंने इस तरीके से लिख दिया। तीन का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर, इसे आप कैसे लिख सकते हैं? तीन माइनस दो, तीन प्लस दो। पर तीन माइनस दो लिखने की जरूरत थोड़ी, अंतर तो एक ही है, तो मैंने इसे डायरेक्ट लिख दिया थ्री प्लस टू। ऐसे आप अगले को लिखेंगे चार प्लस पाँच, ऐसे आगे तक लिखेंगे दो हज़ार आठ प्लस दो हज़ार नौ। तो अगेन पैटर्न पे ही है क्वेश्चन, डिवाइड बाई है। आप देख सकते हैं ऊपर क्या है, एक से लेके दो हज़ार नौ तक का टोटल है, जिसे आप लिखते हैं दो हज़ार नौ इंटू दो हज़ार दस बटे दो, और नीचे क्या है दो हज़ार नौ है, तो एक हज़ार पाँच आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन अच्छा था, पहले से किया होना चाहिए, ऐसा नहीं कि पेपर में फर्स्ट टाइप इस टाइप की सीरीज देख रहे हैं आप। सत्रह मेंस में देखेंगे इस टाइप की सीरीज पे क्वेश्चन आया हुआ है, तो इसमें चेंज कैसे कैसे हो सकता है, इस तरीके से चेंज हो सकता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन काफी अच्छा है और बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखिए ऐसा नहीं है कि आप घबरा रहे हैं इस टाइप का क्वेश्चन देखिए, पहली बार आपने इतने बड़ा क्वेश्चन देखा एल्जेब्रा के अंदर।
ये वाई क्यूब है, वाई क्यूब कर लीजिएगा इसे। A plus B plus C plus D plus A plus B plus C plus D आपको निकालना है, ठीक है। और एक्स और वाई जो है वास्तविक संख्या है। अब देखिए आप सोच भी नहीं सकते ये क्वेश्चन कितना सिंपल है, यानी देखने में तो आपको लग रहा है कि यार इस टाइप की क्या पैटर्न आ गया है, इस टाइप का पैटर्न तो हमने नहीं पढ़ा, पर कुछ नहीं है, केवल आपको पैटर्न ऑब्जर्वेशन यानी रीअरेंज करके देखना है। राइट साइड में क्या है x cube plus y cube, left side में क्या है x cube plus y cube के अलावा ये सब है। अब अगर ये इसके बराबर है तो ये वैल्यू जीरो रहनी चाहिए। अब जीरो के लिए आप देख सकते हैं एक एक करके मैं टर्म पकड़ता हूँ, ये लिखा है आपका थ्री एक्स वाई और ये लिखा है डी एक्स वाई, तो इसका मतलब डी की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, माइनस थ्री लिख सकता हूँ, क्योंकि अगर ये माइनस थ्री होगा ये इससे कट जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर देखता हूँ सेवन एक्स वाई स्क्वायर, यहाँ आप देखते हैं ए एक्स वाई स्क्वायर, तो ए की जगह आप क्या लिख सकते हैं, माइनस सात लिख सकते हैं। अब मैं और आगे बढ़ता हूँ, ये दो टर्म बची हैं बस, तो अगर आप बी की जगह फोर लिख देते हैं, ठीक है, और सी की जगह टू लिख देते हैं, तो आपका आंसर वेरीफाई हो जाएगा। आपने देखा बी की जगह फोर लिख दिया और सी की जगह टू लिख दिया, इससे ये कट जाएगा। तो आपने देखा क्या हो गया टोटल, चार और दो छः माइनस दस यानी माइनस चार, तो माइनस फोर आपका आंसर हो जाएगा। तो कोई तो आपने एक्सेप्शन फॉर्मूला नहीं लगाया, केवल फॉर्मेशन है। और जैसे कि आप देख रहे हैं अट्ठारह प्री के अंदर भी आपने देखा कि फॉर्मेशन चेंज हो रही है, कॉन्सेप्ट वही है, ठीक है, तो उसके हिसाब से हमें चलना पड़ेगा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन। सबसे पहले तो आप ये देखिए इस टाइप की कोई चीज लिखी है, बात को समझिए ध्यान से। जितना आप नंबरों के करीब जाएंगे उतना बढ़िया रहेगा। इन नंबरों को जानना कि नंबर किस हिसाब से चेंज हो रहे हैं, पैटर्न किस हिसाब से बदल रहा है। अब मैं नीचे वाले में और ऊपर वाले में देखता हूँ तो अंतर कितने का है, दो का अंतर है, ठीक है। दो का अंतर यानी इसे मैं लिख सकता हूँ वन प्लस जो अंतर था मैंने ऊपर लिख दिया, इस तरीके से लिख दिया इसे, तो इसे मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ। अगर इसी सीरीज को मैं आगे बढ़ाता हूँ तो मैं देख सकता हूँ अगले वाले को मैं कैसे लिख सकता हूँ। अगला वाला जो नंबर हो गया आपका वो हो गया one plus two upon five square minus one, ठीक है। इसी तरीके से आप आगे देखते हैं, ये लास्ट तक जाएगा one plus two upon ninety nine square minus one. अब आप देख सकते हैं तीन से लेकर नाइन्टी नाइन तक कितने ऑड नंबर हो गए, फोर्टी नाइन ऑड नंबर हो गए, क्योंकि एक से सौ तक की गिनती में पचास ऑड हो गए, पचास इवन हो गए, पर एक तो चला गया, बचा गया तीन से निन्यानवे जो कि फोर्टी नाइन बचे। तो वन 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 करके फोर्टी नाइन तो वन मिल जाएंगे आपको, प्लस एक ये सीरीज मिल जाएगी।
और ये सीरीज अगर मैं देखता हूँ, ध्यान से ऑब्जर्व करने वाली बात है, बेसिक पैटर्न जो होता है कि इसका अंतर अगर ऊपर पड़ा है, इसका अंतर अगर ऊपर पड़ा है, तो आप लिख सकते हैं first one upon first term minus one upon last term. तो इसे आप सॉल्व करेंगे, सौ अगर एलसीएम ले लेता हूँ, पचास माइनस एक उनचास, फोर्टी नाइन पॉइंट फोर नाइन, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अच्छा क्वेश्चन था। देखिए इस टाइप की सीरीज पे पहले भी बहुत बार क्वेश्चन आए हुए हैं, पर ये जो क्वेश्चन है जरूरी नहीं है डायरेक्ट आपको दिखें, जैसा आपने पढ़ा हुआ ये इस तरीके से ट्रांसफॉर्म होके दिख सकता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सोलवा रूट निकालना है आपको, चौदह की पावर सोलह की पावर सोलह का, इसका सोलवा रूट निकालना है। देखिए एनथ रूट का मतलब क्या होता है, एनथ रूट निकालना अगर x का, तो इसका मतलब हो गया x की पावर वन बाय एन। ठीक है, अब यहाँ पर क्या निकालना है, सोलवा रूट निकालना है। सोलहवें रूट का मतलब है फोर्टीन की पावर सिक्सटीन की पावर सिक्सटीन, इसकी पावर वन बाय सिक्सटीन। ठीक है, ये हो गया। और इसी को आप कैसे लिख सकते हैं, फोर्टीन की पावर सिक्सटीन की पावर सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन की पावर माइनस वन। ठीक है, जब आप देखते हैं इसकी पावर ये है, इसकी पावर ये है, तो पावर से पावर मल्टीप्लाई हो जाती है, सिक्सटीन की पावर सिक्स, सिक्सटीन की पावर माइनस वन, फोर्टीन सिक्सटीन की पावर फिफ्टीन हो जाएगा। ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। एक बार दोबारा से देख लेते हैं, फोर्टीन सिक्सटीन की पावर फिफ्टीन हो जाएगा। एक बार दोबारा से देख लेते हैं। ठीक है, दोबारा से देखने वाला पार्ट क्या है, देखिए जैसे वन बाई सिक्सटीन है, वन बाई सिक्सटीन से आपको डायरेक्ट सिक्सटीन नहीं काटना है। ठीक है, ये आप इससे सिक्सटीन से डिवाइड कर रहे हैं, तो थोड़ा सा ध्यान से करना पड़ेगा आपको। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपने सिक्सटीन से सिक्सटीन काट दिया और आपने आंसर लिख दिया, ऐसा नहीं होगा। जब ये लिखा होता है x की पावर m इसकी पावर n, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, इसे लिखते हैं x की पावर m इंटू एन, यानी जब ये मल्टीप्लाई होगी ये आपस में इस तरीके से लिखा जाएगा। अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो पावर क्या है, ये है, और इसकी पावर क्या ये है, तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे, सिक्सटीन की पावर सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन की पावर माइनस वन। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। और ऐसा जरूरी नहीं है सिक्सटीन रूट आए, वन हंड्रेड सिक्सटीन रूट भी आ सकता है, तो कुछ भी संभव है इसके अंदर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए आपने सर्ड्स का कॉन्सेप्ट भी आपने प्री के लिए तो पढ़ा ही होगा। ठीक है, अब बात आती है मेंस की। मेंस में नए नए पैटर्न पे क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, और क्वेश्चन आपको नए पैटर्न पे जब भी लगेगा जब आपने उसके लिए पहले से तैयारी नहीं करी। ठीक है, अगर आपने पहले से तैयारी करी है तो बहुत आसान रहेगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन कितना बढ़िया है। क्यूब रूट ऑफ तीन आइए देखते हैं। देखिए क्यूब रूट ऑफ तीन अपॉन, अपॉन इसलिए लिख दिया मैंने क्योंकि पावर लिखी हुई है। अच्छा क्वेश्चन है देखिए बहुत ज़्यादा, और इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। अब जैसे कि सर्ट्स में मैं आपको एक बात बताता हूँ कि सर्ट्स में एक पैटर्न पे ना बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। पैटर्न ऑब्जर्वेशन पे अगेन ये क्वेश्चन आ गया। अगर आप इधर देखते हैं, एक फॉर्मेशन मैंने आपको बताई, A square minus A B plus B square, इसकी वैल्यू अगर मेरे को निकालनी है तो ये हो जाएगी A plus B on A cube plus B cube, ठीक है। इसे आप इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। अब आप देखते हैं यहाँ पर भी वही पैटर्न आपको मिल रहा है। यहाँ पर वो पैटर्न किस तरीके से मिल रहा है, अगर मैं नीचे वाला पार्ट देखूं, इसे आप लिख सकते हैं टू बाय थ्री का होल स्क्वायर, इसे आप लिख सकते हैं two by three into one by three, इसे आप लिख सकते हैं वन बाय थ्री का whole square. A square minus A B plus B square, तो आप कैसे लिखेंगे इसे, ये क्यूब रूट तीन तो मैंने ऊपर एज इट इज लिख दिया, ए प्लस बी, ए क्या है ये है, बी क्या है ये है, cube root of two by three plus cube root of one by three. Direct observe करना है, डायरेक्ट लिखना है। देखिए ये पार्ट तो मैंने फिर भी लिख के समझाया आपको कि अगर बाई चांस आपको नहीं पता है तो मैं तो डायरेक्ट ही करूंगा इस क्वेश्चन को, क्योंकि मैंने पैटर्न ऑब्जर्व कर रखा है। आपने देखा इसका आंसर आप नीचे देखते हैं A cube plus B cube, इसका क्यूब करेंगे दो बटे तीन, इसका क्यूब करेंगे एक बटा तीन, दो बटा तीन और एक बटा तीन, एक हो गया, नीचे वाला पार्ट लिखने की जरूरत नहीं है। क्यूब रूट तीन बाहर है, इससे ये वाला पार्ट कट जाएगा, ये वाला पार्ट कट जाएगा, आंसर के लिए क्या बचेगा, cube root two plus one, ये आपका आंसर हो जाएगा। यानी आपने देखा क्यूब रूट थ्री वाला पार्ट मैंने कॉमन लिया, ये वाला पार्ट आपका आंसर हो गया। तो देखिए इस पैटर्न पे आपको क्वेश्चन मिल सकता है और इसके लिए आपको मल्टीपल स्टेप लिखने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन को डायरेक्ट ही देखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए सत्रहवां क्वेश्चन है, three by A plus three का क्यूब, ये मेरे को निकालना है, ठीक है, और ए की वैल्यू दे रखी है ये। अब ए अगर ये है तो मैं वन बाय ए बताता हूँ क्या आएगा, cube root two minus one, direct ही पता होना चाहिए। A square plus A B plus B square किससे मल्टीप्लाई होना चाहिए, ए माइनस बी से। ए माइनस बी क्या आ गया, ए माइनस बी, ठीक है, इसको आप इससे गुणा करेंगे वन आ जाएगा, A cube minus B cube मिल जाएगा। तो वन बाई ए की वैल्यू आपकी ये आ गई। कैसे, एक बार दोबारा से बता देता हूँ। अगर आपके सामने ये लिखा है one by cube root four plus cube root two plus one, ध्यान से देखिए, ऐसा नहीं है कि आप पेपर में पहली बार इस टाइप की टर्म देख रहे हैं और फिर आपने लिखना शुरू कर दिया, डायरेक्ट पता होनी चाहिए चीज़ें। यानी ये क्वेश्चन अगर मेरे को करना होगा तो मैं इसमें पॉइंट तक नहीं लगाऊंगा, सीधा आंसर आएगा। ध्यान से देखिए, A square B square A B और ऊपर क्या है A cube minus B cube बराबर किसके होगा, ए माइनस बी के। ए क्या है, cube root two into one लिखा है तो क्यूब रूट टू ए हो गया, वन हो गया, यानी cube root two minus one, इसे आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये cube root two minus one आ गया, इसलिए मैंने क्या करा वन बाई ए को डायरेक्ट लिख दिया cube root two minus one. Three by A क्या होगा, three cube root two minus three, minus three से प्लस थ्री कटेगा, थ्री क्यूब रूट टू का क्यूब, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, दो नीचे वन, आंसर आ जाएगा, यानी फिफ्टी फोर आपका आंसर हो जाएगा। यानी पूरा क्वेश्चन करने के लिए मेरे को ये लिखना नहीं पड़ेगा। ऐसा इसलिए नहीं पड़ेगा क्योंकि मैंने पैटर्न पहले से किया हुआ है। आपने देखा one upon cube root four plus cube root two plus one, one by A निकालूंगा cube root two minus one, three by A निकालूंगा three cube root two minus three, minus three plus three cut जाएगा, थ्री क्यूब रूट टू बचेगा, उसका क्यूब करेंगे फिफ्टी फोर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एटीन्थ क्वेश्चन। एटीन क्वेश्चन में थोड़ा सा करेक्शन करना है आपको, करेक्शन कर लीजिएगा इसमें। Two upon cube root three minus one plus cube root three, ये क्वेश्चन है आपका एग्जैक्ट, ठीक है। आइए देखते हैं। अगेन देखिए क्वेश्चन डिपेंड करता है आप पे कि आपने फॉर्मेशन पहले से पढ़ रखी है या नहीं पढ़ रखी है, और आपने पढ़ रखी है तो आप इजीली ऑब्जर्व कर पाएंगे। दोबारा से बताता हूं मैं एक बार, रुक जाइए। हाँ आइए देखते हैं। देखिए ए माइनस बी ऊपर क्या आ गया, A cube minus B cube. अब ध्यान से समझने वाली बात है, अगर ऊपर A cube minus B cube लिखा है और नीचे लिखा है ए माइनस बी, आंसर क्या होगा, A square plus A B plus B square. अगर आप लिखते हैं A square plus A B plus B square plus ये लिखा है, यानी इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं। ऐसा कैसे, ए माइनस बी, ये ए माइनस बी है, ये A cube minus B cube है। डायरेक्ट ऑब्जर्व करना है आपको, ऐसा नहीं है पेपर में फर्स्ट टाइम आप एलसीएम वगैरह लेके क्रॉस मल्टीप्लाई करके फिर सॉल्व कर रहे हैं, डायरेक्ट पैटर्न पे रहते हैं क्वेश्चन। आपने देखा A square B, A square B square, ये हो गया आपका टू ए बी, तो A square plus B square plus two A B आपका फॉर्मूला होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कटेगा, बचेगा ए प्लस बी, तो cube root three plus one आपका आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं।
नाइनटीन क्वेश्चन देखते हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। क्वेश्चन को मैं स्पेशली पहले लिख रहा हूं आपके लिए, घबराना नहीं है इस टाइप के क्वेश्चन से। देखिए घबराने के लिए नहीं है, बिल्कुल करने के लिए है। जो घबराएगा उसके तो कभी भी 200 नंबर नहीं आ सकते। आपको चैलेंजेस के लिए तैयार रहना पड़ेगा। तैयार हम कर ही रहे हैं आपको अलग अलग वैरायटी कराकर, ठीक है। आइए देखते हैं, लास्ट से शुरू करेंगे, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन का मेन जो तरीका रहता है वो ये रहता है कि आप लास्ट से शुरू करें, ठीक है। लास्ट से शुरू करना है आपको, ए माइनस बी, ध्यान से समझिएगा। देखिए लिख लिख के कुछ नहीं होगा, आप लगातार लिखते रहेंगे, एक के बाद एक स्टेप लिखते रहेंगे, पर लिख के वो चीज़ नहीं होगी जो आप ऑब्जर्व करके कर सकते हैं। जो आज के सारे क्वेश्चन हमने देखे हैं वो ऑब्जर्वेशन पे ज़्यादा है। सोल्यूशन पार्ट भले ही मैंने उनका लिख के दिखाया, वो इसलिए कि आपको वो समझ आ जाए। उनमें से काफ़ी पार्ट ऐसा है कि मैंने अगर पहले कर रखा है तो आप पेन फ्री बहुत आराम से कर सकते हैं। जैसे इसी क्वेश्चन को देखते हैं, आप बहुत आराम से कर पाएंगे। आपके लिए ये क्वेश्चन नहीं है अभी आगे, सोचिए केवल ये और ये है। A plus B A minus B, A plus B और ए माइनस बी क्या होता है, A square minus B square. इसका स्क्वायर करा चार आ गया, इसका स्क्वायर करेंगे तो केवल रूट हट जाएगा और बीच में माइनस आ जाएगा। तो चार में से दो जाएगा, दो आएगा, दो माइनस ये आ जाएगा, यानी दो प्लस यहाँ पर है, दो माइनस यहाँ पर है। फिर आप देखेंगे A square minus B square, तो दोबारा से आप देखेंगे दो माइनस रूट तीन आ जाएगा। अब दो माइनस रूट तीन और दो प्लस रूट तीन, आंसर क्या आ जाएगा, चार माइनस तीन यानी एक हो जाएगा, एक आपका आंसर आ जाएगा। लिख के भी कर सकते हैं देखिए, पर लिखना नहीं है। लिख के अगर करना पड़ रहा है तो देखिए डेफिनेट बात है कि 200 के लिए तो हमारा काम नहीं हुआ बिल्कुल। आप देखते हैं A plus B A minus B, solve किया मैंने, दो का स्क्वायर चार हो गया, चार माइनस दो प्लस दो प्लस रूट तीन, इसे आपने सॉल्व किया, ये आ गया दो माइनस दो प्लस रूट तीन। ऐसा पेपर में थोड़ी करेंगे कि आप लगातार लिखते ही रहेंगे। यहाँ पर क्या है, दो प्लस रूट दो प्लस रूट तीन, A plus B A minus B, solve किया आपने, ए स्क्वायर चार माइनस दो प्लस रूट तीन, ये आ गया आपका दो माइनस रूट तीन का रूट, और यहाँ क्या लिखा है, दो प्लस रूट तीन लिखा है, ठीक है। तो दो प्लस रूट तीन और दो माइनस रूट तीन सॉल्व करेंगे, वन आ जाएगा, वन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान से करना है, क्वेश्चन देख के बिल्कुल नहीं घबराना है कि पहली बार आपने इतना बड़ा सा क्वेश्चन देखा और आपको होपलेस हो गए। सॉल्व करना है, चीज़ों को फेस करना पड़ेगा, जब तक फेस नहीं करेंगे तब तक कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आइए।
ट्वेंटियथ क्वेश्चन, बेसिक पे question, which is not perfect square. Perfect square के लिए कंडीशन आपको बताई है, कंडीशन क्या बताई है, जो ढाई का अंक होगा, ठीक है, वो हमेशा इवन होना चाहिए। अगर वो ऑड होगा तो केवल जब होगा जब लास्ट में छह होगा, परफेक्ट स्क्वायर के लिए। दूसरी चीज जो बताई है, जितने भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर होंगे उनके अंकों का योग एक, चार, सात या नौ होगा, ठीक है, इनका डीएस बोल सकते हैं, डिजिटल सम, परफेक्ट स्क्वायर के लिए। अगर मैं देखता हूँ पहली कंडीशन कि इवन नंबर ढाई के अंक में, ढाई के अंक में इवन देखिए पहले में भी है, दूसरे में भी, दूसरे में ऑड है, तीसरे में भी ऑड है, और ऑड के साथ लास्ट में छः है, तो यानी ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो सकता। Seven three five three two four, last second last digit देखते हैं इवन है, तो यानी पहली कंडीशन तो फेल हो गई हमारी, इससे हम आंसर मार्क नहीं कर सकते। अब देखते हैं अपना दूसरे वाला पार्ट, यानी परफेक्ट स्क्वायर के अंकों का योग एक, चार, सात, नौ होना चाहिए। अगर मैं देखता हूँ पहला ऑप्शन, पहला ऑप्शन हो गया आपका सात छः जीरो तीन आठ चार, इसके अंकों का योग हो गया एक। दूसरा ऑप्शन अगर आप देखते हैं छः तीन नौ सात तीन इक्कीस छः सत्ताईस, ठीक है, ये हो गया नौ। तीसरा ऑप्शन देखते हैं अगर पाँच चार नौ नौ तीन सत्ताईस से लग गया, सात छः तेरह यानी चार आ गया। इसके बाद लास्ट ऑप्शन देखते हैं छः आ जाएगा। तो ये वो नंबर है जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं हो सकता, यानी डी ऑप्शन। तो डी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपके सामने three six five four five nine five four one nine zero six three six four three five nine zero six three six four five five nine zero six three six four four five six three two three six five. ठीक है, ऐसा डेफिनेट नहीं है कि इस टाइप का क्वेश्चन आपको मिले, इस टाइप की कैलकुलेशन जरूर मिल सकती है। <coughs> पर ध्यान रखने वाला पार्ट ये है कि अगर आप डीएस देखते हैं, इसके अंकों का योग क्या आ गया, नौ आ गया, और नौ किसी से भी गुणा हो आगे पीछे उसके अंकों का योग नौ ही रहेगा। आप देखते हैं छः तीन नौ पाँच चार नौ छः तीन नौ, इसके अंकों का योग नौ हो गया। इधर देखते हैं पाँच चार नौ छः तीन नौ नौ छः पाँच ग्यारह यानी दो, पाँच चार नौ छः तीन नौ नौ बचा चार। यहाँ देखते हैं छः तीन नौ छः तीन नौ नौ यानी सात। तो पहला ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। ये तो हो गया इस क्वेश्चन को करने का पहला तरीका। अगर आप दूसरे तरीके पे आते हैं तो दूसरा तरीका क्या है?
अगर मैं लास्ट टू डिजिट पे काम करूं जो कि आपको अलग अलग दिख रही है यहाँ पर, आपको पहले भी बताया था मैंने कि लास्ट टू डिजिट का कॉन्सेप्ट काफ़ी अच्छा है जो आप काफ़ी जगह यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं fifty nine into forty one करता हूँ तो नौ एकम नौ हो गया, पाँच चार निम छत्तीस, छत्तीस और पाँच इकतालीस यानी एक, नाइनटीन आ गया। नाइनटीन को मैं मल्टीप्लाई करता हूँ सिक्सटी फाइव से, पाँच निम पैंतालीस का पाँच हासिल चढ़ा चार, छः निम चौवन और चार अट्ठावन और पाँच तिरसठ यानी थ्री थर्टी फाइव, यानी ये ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आपको जो डायरेक्शन लगानी है ना, डायरेक्शन आपको इसी तरीके से लगानी है जैसे मैं स्पीड आपसे कर रहा हूँ कि ये हो गया, ये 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 हो गया, यही करना है। ठीक है, एक दिन आपकी कैलकुलेशन की भी क्लास रखी जाएगी, कैलकुलेशन आपको स्ट्रॉन्ग करनी बहुत ज़रूरी है। जब तक कैलकुलेशन अच्छा नहीं है तब तक कुछ भी अच्छा नहीं है, भले ही आप कितनी भी कोचिंग ले लें, कितनी भी तैयारी कर लें, कैलकुलेशन पार्ट हमेशा माना जाता है कि आपका अच्छा होना चाहिए। आइए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, दस बटे एट्टी वन। कॉन्सेप्ट ये है कि दस ये है, नीचे तीन की पावर चार। तीन तरीके के डेसिमल होते हैं आपके, एक होता है pure, pure recurring, mix recurring, ठीक है, एक प्योर होता है, एक मिक्स रेकरिंग होता है, एक टर्मिनेटिंग होता है। तीनों में फर्क क्या है ये देख लीजिए। ये हो गया X point A B C D, ये हो गया X point A B C D bar, ये हो गया X point A B C D bar. यानी इसमें एक भी नंबर पे बार नहीं होता, इसमें सभी नंबर पे बार होता है, इसमें कुछ नंबर पे होता है, कुछ में नहीं होता। अब जब आप देखते हैं नीचे तीन की पावर चार है, तीन की पावर चार का मतलब जो आंसर आएगा वो प्योर डेसिमल का आएगा। ठीक है, प्योर डेसिमल यानी प्योर रेकरिंग, यानी बात समझिए ऐसा कैसे पता लगता है, जब दो या पाँच या दो और पाँच लिखा हो नीचे इसकी पावर हो तो ये बनता है, ना तो दो है ना पाँच है, दोनों में से कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो आपका ये बनता है। और अगर दो के साथ कुछ और है या पाँच के साथ कुछ और है या दो की पावर के साथ या पाँच की पावर के साथ कुछ और है तो आपका ये बनता है मिक्स वाला। आप यहाँ देख सकते हैं तीन की पावर चार है तो यानी दो तो नहीं है इसमें ना पाँच है, तो आंसर जो आपका प्योर बनेगा। प्योर में आप अगर देखते हैं तो ऑप्शन आपको दिख रहा है बी और D, zero point one two three four five six seven eight, एक ये लिखा है, एक ये लिखा है ये, ठीक है, ये लिखा है। अब आप ध्यान से देखते हैं, अब आप आंसर में तो आपने एक चीज़ तो पकड़ ली पर दूसरी चीज़ अभी हम नहीं पकड़ पाए हैं, तो घबराना नहीं है, कॉन्सेप्ट पे अड़े रहना है बस। अगर आप देखते हैं इसे मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसे मैं लिख सकता हूँ पॉइंट हटा के nine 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 आठ बार नौ, इसे भी ऐसे लिख सकता हूँ पॉइंट हटा के।
ये आ गया टेन बाई एटी वन, एक ही इसके बराबर, एक ही इसके बराबर। अब मेरे को ये देखना है कि कौन सा सॉल्यूशन ठीक हो सकता है। अगेन प्रेजेंस ऑफ माइंड, खाली कैलकुलेशन करके मेथड पता करके खाली कुछ नहीं होगा, वो तो हमें पता ही होना चाहिए, पर हमें ये भी देखना है कि कब हमें प्रेजेंस ऑफ माइंड लगाना है। अब आपने देखा इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो लास्ट डिजिट क्या आ गई, जीरो। इसको इससे मल्टीप्लाई किया लास्ट डिजिट क्या आ गई, आठ। तो ये तो बराबर नहीं हो सकता। ऐसे ही यहाँ देखता हूँ ये जीरो आ गया, ये भी जीरो आ गया, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। यानी लास्ट डिजिट को जो है वो हमने इक्वेट किया, उसके हिसाब से हमने आंसर किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ ये क्वेश्चन अच्छा है। अब देखिए ये क्वेश्चन जो है एक्सेप्शन क्वेश्चन है, यानी नोटेशन पे क्वेश्चन है। यानी कहने का मतलब ये है कि आपने इस टाइप की चीज पहले से करी होनी चाहिए। यानी ऐसा नहीं है कि आप घर से बाहर पढ़ के गए डेसिमल के बाद और एग्जाम में लगा हुआ आ गया आगे वाले नंबर पे और आपको ही लग रहा है कि क्वेश्चन गलत आया है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब देखिए इसे अगर मैं लिखता हूँ, ये रिप्रेजेंटेशन है, इसे आप इस तरीके से लिख सकते हैं। बार का मतलब इस पे नेगेटिव आएगा, बाकी बच्चे पे पॉजिटिव। बार का मतलब इस पे नेगेटिव आएगा, बाकी बच्चे पे पॉजिटिव। माइनस तीन माइनस दो माइनस पाँच प्लस एक पॉइंट पाँच तीन, ठीक है, ये हो गया। माइनस पाँच प्लस एक माइनस चार plus zero point five three, इसे आप इस तरीके से लिख सकते हैं। और इस तरीके से लिख दिया तो मैं इसे ऐसे नहीं लिख सकता, ऐसे लिख सकता हूँ मैं, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। क्योंकि इसी चीज़ को तो मैंने ऐसे लिखा और ऐसे को मैंने ऐसे लिखा था। बाहर की जगह बस नेगेटिव आएगा, आगे वाला नंबर डायरेक्ट ऐड हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, पहले से किया होना चाहिए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या कह रहा है, छह अंकों के दो संख्या है, पहली A B C A B C form में है, A B C A B C की फॉर्म में जो संख्या होगी उसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। और जो दूसरी संख्या है वो ए बी ए बी की फॉर्म में है, इसे आप इस तरीके से ले सकते हैं। और इसका रेशियो दे रखा है आपको पचपन अनुपात चौवन, करेक्ट कर लीजिएगा, fifty five is to fifty four, ठीक है। अब मैं अगर देखता हूँ, इसे आप लिख सकते हैं सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह इंटू ए बी सी, इसे आप लिख सकते हैं तीन इंटू सात इंटू तेरह इंटू सैंतीस इंटू ए बी, ये बराबर हो गया पचपन बटे चौवन के, ठीक है। अब अगर मैं सॉल्व करता हूँ, तेरह से तेरह गया, सात से सात गया, ठीक है, तीन से ये गया अट्ठारह, ठीक है, ग्यारह से ये गया पाँच, A B C upon A B, ये आ गया आपका सैंतीस पंजे एक सौ पिचासी बटे अट्ठारह। तो आप देख सकते हैं ए की वैल्यू वन हो गई, बी की वैल्यू आठ और सी की वैल्यू पाँच। तो वन एट फाइव आपको क्या निकालना है, आपको शायद टोटल निकालना है इसमें A plus B plus C का, जो कि आपका फोर्टीन आ जाएगा, फोर्टीन आपका आंसर हो जाएगा। पर पहले ये पता तो होना चाहिए कि भाई A B C A B C type की चीज़ है वो इससे डिवाइड होती है, ठीक है, और अगर A B A B type की चीज़ है वो इससे डिवाइड होती है, क्योंकि छः अंक का है। देखिए A B A B type की जो फॉर्म है वो डिवाइड होती है एक सौ एक से, और अगर इसमें एक भी ए बी बढ़ा देते हैं तो आप जीरो वन लगा देंगे, फिर ए बी लगा देंगे, फिर जीरो वन बढ़ा देंगे, फिर ए बी लगा देंगे, जीरो वन बढ़ा देंगे। तो ये पैटर्न होता है बेसिकली जिस पर आपको काम करना होता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये बेसिक नंबर सिस्टम पे क्वेश्चन है। देखिए एग्जाम में जा रहे हैं तो सब चीजें करके जानी पड़ेंगी आपको, केवल LAKSHya 200 करने बोलने से नहीं होगा, काम करना पड़ेगा उसके लिए आपको। अगला क्वेश्चन देखता हूँ, अच्छा क्वेश्चन ये आपको दे रखा है। देखिए आप खुद ट्राई करके देखिएगा कि कितनी प्रिपरेशन आपकी ठीक चल रही है, पता लगेगा, थोड़ा आइडिया लगेगा। ये आपको निकालना है और एम और एन जो है वो इंटीजर्स हैं, ठीक है, ध्यान से समझिएगा बात को। एम अपॉन आठ सौ दस को मैं लिख सकता हूँ nine N five upon triple nine, ठीक है। अगर मैं काटता हूँ नाइन से ही काट लेता हूँ पहले, नब्बे एक सौ ग्यारह, तीन से काटता हूँ तीस, ये सैंतीस, ठीक है, क्योंकि एम भी एक इंटीजर है, आप ये बोल सकते हैं एम इंटू सैंतीस बराबर हो जाएगा nine N five into thirty के, या आप ये बोल सकते हैं कि जो एम आएगा वो थर्टी का मल्टीपल आएगा, ठीक है, और ये जो आएगा थर्टी सेवन का मल्टीपल आएगा। ध्यान से समझिएगा बिल्कुल बात को, क्योंकि लास्ट में फाइव आ रहा है, ठीक है, थर्टी सेवन का मल्टीपल तो है ये, ये बात पक्की है, क्योंकि लास्ट में फाइव आ रहा है, इसका मतलब थर्टी सेवन को किससे गुणा करना पड़ेगा, फाइव टाइप की कुछ चीज से गुणा करना पड़ेगा, थर्टी सेवन इंटू लास्ट में फाइव। अब आप देखते हैं स्टार्टिंग में अगर नाइन एन आ रहा है, नाइन एन मतलब कितनी बारी में जाएगा, सैंतीस का अगर आप टेबल पढ़ते हैं सैंतीस दूनी चौहत्तर, यानी पच्चीस से गुणा करना पड़ेगा, और सैंतीस इंटू पच्चीस करेंगे आप नाइन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है जो एन की वैल्यू हो गई वो क्या हो गई आपकी, टू हो गई। एन की वैल्यू अगर टू हो गई तो आपने देखा एम की वैल्यू कितनी आ गई, nine twenty five into thirty upon thirty seven, पच्चीस बारी में जाएगा तो साढ़े सात सौ आ जाएगा, साढ़े सात सौ ये हो गया और दो ये हो गया, सात सौ बावन आपका आंसर हो जाएगा। पर ये चीज़ें ना तभी हो सकती हैं जब आप सोचते हैं, दिमाग से काम करते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल लिमिटेड क्वेश्चन आपने कर लिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर लिए और आपको लग रहा है उससे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। चेंज के लिए हमेशा तैयार रहना पड़ेगा, चाहे वो छोटे से छोटे टॉपिक में हो, नंबर सिस्टम में हो, डेसिमल में हो, एल्जेब्रा में हो। हमने सभी टाइप के क्वेश्चन देखे हैं आज की सेशन में। आइए आगे देखते हैं। और छब्बीसवां क्वेश्चन है, जीसीडी निकालना है, तीन की पावर तीन की पावर पाँच सौ चालीस प्लस एक, तीन की पावर तीन की पावर पाँच सौ इकतालीस प्लस एक, ठीक है। इसका आपको जीसीडी निकालना है। अब अगर मैं ये वाला पार्ट देखता हूँ, तीन की पावर तीन की पावर पाँच सौ चालीस इंटू तीन प्लस एक, इसे मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, ठीक है। और इसका मतलब क्या हो गया, तीन की पावर तीन की पावर पाँच सौ चालीस इसका क्यूब प्लस वन का क्यूब। अब x cube plus a cube का फैक्टर एक क्या होता है, एक्स प्लस ए, यानी इसको आप इस तरीके से लिखेंगे थ्री थ्री की पावर फाइव फोर्टी, ठीक है, प्लस वन इंटू समथिंग। तो ये जो पार्ट है ये इसमें भी आएगा और ये पार्ट इसमें भी मिल रहा है आपको, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात समझने वाली है, दोबारा से समझिए। तीन की पावर तीन की पावर पाँच सौ इकतालीस है, इसे आपने इस तरीके से लिखा, इसे आपने इस तरीके से लिखा, x cube plus a cube divided by x plus a always, ठीक है। तो x प्लस ए क्या हो गया, x का हो गया आपका ये, a हो गया आपका ये, तो ये इससे डिवाइड होगा, यानी ये नंबर इसमें भी आएगा, इसमें तो है, तो ये आपका जीसीडी हो जाएगा इन दोनों का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सत्ताईसवां। ये अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन अच्छा इसलिए है क्योंकि देखिए हम डेली रूटीन में पढ़ रहे हैं, चेंजेस के लिए भी पढ़ना पड़ेगा। जैसे कि आपने देखा x plus y plus z equal to zero, ये आपको दिख रहा है। इसके साथ कंडीशन आपने पढ़ी x cube plus y cube plus z cube minus three x y z equal to zero, ठीक है। अब आप देखते हैं क्वेश्चन में पूछा गया x cube plus y cube plus z cube minus two x y z, ये आपको निकालना है। अब आप में से कई बच्चे ऐसे हैं कि ये भी गलती कर देंगे क्योंकि आपने पैटर्न ही यही पढ़ा है कि भाई x cube y cube z cube है minus three x y z है तो आंसर जीरो आ जाएगा, x plus y plus z अगर जीरो है तो, तो इसमें भी जीरो मार्क करने की संभावना है, इसलिए ऑप्शन में रखा गया है वो, ठीक है। पर आप देखिए इसके अंदर क्वेश्चन क्या क्या बन सकता है। देखिए इसे आप लिख सकते हैं ऐसे भी कि मल्टीपल क्वेश्चन होगा इसके अंदर, ऐसा नहीं है कि आप स्पेसिफिक एक क्वेश्चन को ही लेके बैठे रहे।
अब देखिए बात को समझिएगा ध्यान से, ठीक है। आपने एक कंडीशन पढ़ी कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z zero होता है, या फिर आप बोल सकते हैं x cube plus y cube plus z cube three x y z होगा, ठीक है। ये आपने कहा थ्री एक्स वाई जेड होगा। अब आपने ये देखा कि भाई ये थ्री एक्स वाई जेड है, अब जरूरी नहीं है आपके हिसाब से इस तरीके से लगा हुआ है, हो सकता है यहाँ माइनस टू हो, माइनस टू होगा तो आंसर यहाँ पर आपको प्लस थ्री बनाना है, तो माइनस टू के साथ यहाँ प्लस वन आएगा, टू यहाँ प्लस हो जाएगा, माइनस वन है तो प्लस टू प्लस थ्री है सिक्स आ जाएगा, सिक्स माइनस थ्री थ्री बनेगा, पंद्रह माइनस बारह तीन बनेगा, माइनस चार प्लस सात तीन बनेगा। तो ऐसे कोई भी चेंज हो सकता है, यानी जरूरी नहीं है वैल्यू आपको इस हिसाब से पूछी जाए, इनमें से कोई भी चीज़ पूछी जा सकती है। अब इस क्वेश्चन में आप अगर देखते हैं तो वैल्यू पूछी आपको ये वाली, पहली वाली एक्स वाई जेड, ये आपको निकालना है, यानी रूट सात माइनस रूट पाँच, रूट पाँच माइनस रूट तीन, रूट तीन माइनस रूट सात, ये आपको निकालना है, ठीक है। अगर ध्यान से देखते हैं इस चीज़ को, देखिए ये पॉजिटिव नंबर है, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, आंसर नेगेटिव रहेगा आपका। चार ऑप्शन में आपको ये देखना है कि कौन सा ऑप्शन नेगेटिव है। अगर आप देखते हैं ए और डी तो कट ही गया, अगर मैं सी की बात करूं, चार रूट सात प्लस चार रूट तीन माइनस दो रूट पाँच, ये वैल्यू और इस वैल्यू को अगर आप केवल इन दोनों वैल्यू को देखते हैं तो ये वाली वैल्यू ही इससे बड़ी है, तो ये आंसर पॉजिटिव रहेगा, तो इसलिए आपका बी ऑप्शन आंसर हो जाएगा, ये कट जाएगा, ठीक है। तो हमने ये देखा कि कौन सा ऑप्शन आपका नेगेटिव है, वही ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एल की वैल्यू आपको दे रखी है ये। अब देखिए निकालने वाला पार्ट जो है L cube plus one by L cube, यानी n cube minus three n plus n, n cube minus two n, इसे मैं लिख सकता हूँ n into n square minus two. N square minus two क्या होता है आपका, L square plus one by L square, वो आपको सारे ऑप्शन में दिख रहा है। इसका मतलब है एन की वैल्यू अगर आप निकाल लेते हैं तो आंसर आ जाएगा। एन की वैल्यू कैसे निकलती है, L plus one by L, L अगर ये है वन बाई एल करेंगे क्या आएगा, सात प्लस रूट पैंतालीस बटा दो, ठीक है, सात प्लस रूट पैंतालीस बटा दो ऐड करेंगे, रूट पैंतालीस कट जाएगा, फोर्टीन बाई टू यानी सेवन हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए जैसे कि मैंने एक कोशिश करी, ठीक है, कि भाई L plus one by L की वैल्यू डायरेक्ट निकालने की, तो आपको भी थोड़ा ऐसा कोशिश करना पड़ेगा कि L plus one by L की वैल्यू डायरेक्ट निकले। ऐसा नहीं है कि आप इसके लिए पहले लिख रहे हैं कि वन बाई एल आपका ये होगा, फिर आप ऐड कर रहे हैं, फिर काट रहे हैं, इतने में आपके हाथ से एग्जाम निकल जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। देखिए इस चीज को ऑब्जर्व करना है, मैं डायरेक्ट लिखता हूँ। अगर मैं पहली दो टर्म देखता हूँ, one plus a, one plus a square minus a, यानी ये हो गया आपका वन प्लस ए का क्यूब। ऐसे ही अगला देखते हैं, वन माइनस ए का क्यूब, वन प्लस ए की power six, one minus a की सिक्स, वन प्लस ए की सिक्स, आंसर आ गया वन माइनस ए की ट्वेल्व। पहला ऑप्शन आएगा, करेक्ट कर लीजिएगा, ए की पावर टू की जगह ए की पावर ट्वेल्व आएगा, ये ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, डायरेक्ट देखना है और करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टीएथ क्वेश्चन। हाँ, इस टाइप का पैटर्न आपको जरूर मिल सकता है, ये अच्छा क्वेश्चन लग रहा है मेरे को। यानी इनफाइनाइट चैन है आपके पास ये, अगर इस इनफाइनाइट चैन में से अगर आप एक हटा लेते हैं कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी इसे आप लिख सकते हैं रूट तीन माइनस वन बाई एक्स, तो x plus one by x आपका रूट तीन आ गया। तो यानी जो कंडीशन आज तक आप देखते थे कि डायरेक्ट दी गई है, जरूरी नहीं है वो आपको डायरेक्ट दिखे, वो आपको इस तरीके से भी मिल सकती है। यानी x plus one by x, x minus one by x की वैल्यू आपको इस तरीके से गिवन हो सकती है। अब आपको क्या निकालना है, x की power eight plus one by x की पावर एट। इसके लिए मैंने आपको डायरेक्ट तरीका बताया था। आप देखते हैं x plus one by x अगर रूट तीन है तो x की पावर छः क्या होता है, माइनस वन होता है। ठीक है, x की पावर छः माइनस वन होता है। अगर आप इसको पावर को छः से भाग करते हैं, अगर रिमाइंडर बचता है दो या माइनस दो, ठीक है, यानी दो या चार बचता है, तो आप क्या करते हैं, आंसर आएगा क्या, प्लस वन या माइनस वन। ठीक है, और फिर आपको बताया गया था कि आप ये देखिए छः से कितने मल्टीपल में गया, छः से एक बारी में जाएगा, एक बारी यानी ऑड मल्टीपल, ऑड मल्टीपल का मतलब माइनस वन, तो माइनस वन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो माइनस वन आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए आज के सेशन में हमने काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन देखे, ठीक है, और काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन ये सारे आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आज जो पीडीएफ के अंदर हमने क्वेश्चन डिस्कस किए, थर्टी क्वेश्चन तक डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट live session आपका जब होगा, मे बी वो पॉसिबल हो सकता है कल ही हो जाए, ठीक है। तो नेक्स्ट सेशन में हम आगे के बीस क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। और भी चीज़ें देखेंगे कि चीज़ किस किस तरीके से बदल सकती है। देखिए जब आपने सपना देखा है ना LAKSHYA 200 का, तो उसके लिए काम करना पड़ेगा लगातार। जैसे कि आपकी क्लासेस भी चल रही हैं ज्योमेट्री वगैरह की, कोशिश करिए पेन फ्री ही रहे। जैसे कि मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, चीज़ें डायरेक्ट डायग्राम में करनी है, ऐसा नहीं कि आप बात बात पे लिखने की ये इसके सिमिलर है, ये इसके सिमिलर है, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखिए जितना आप दिमाग से काम करेंगे उतना बढ़िया रहेगा। कॉन्सेप्चुअल पार्ट क्लियर होना चाहिए और वैरायटी अच्छी होनी चाहिए। अब जैसे इस टाइप का क्वेश्चन आपने देख लिया, ऐसा नहीं है कि पेपर में फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, हल्का सा ही तो चेंजेस है, हल्के से चेंजेस को आपको अडेप्ट करना है। अब नंबर सिस्टम के हमने बहुत सारे क्वेश्चन किए आज, नंबर सिस्टम के, अलजेब्रा के भी क्वेश्चन देखे, डेसिमल के भी देखे। वो सारे कॉन्सेप्ट ऐसे हैं कि जब हम डेली रूटीन में पढ़ते हैं तो वो चीज़ कहीं ना कहीं मिस हो जाती है, क्योंकि हम केवल चैप्टर बनाने में लगे रहते हैं। तो अगर 200 का मैंने लक्ष्य बोला है आपको, तो उसके हिसाब से आपको टारगेट सब चीज़ें करनी पड़ेंगी, सब चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। तो आज के live session में इतना ही करेंगे, बाकी नेक्स्ट live session में कोशिश करेंगे, ठीक है, कि ये सारे क्वेश्चन जो बचे हैं, जितने भी पीडीएफ के आपके क्वेश्चन बचे हैं, आप घर पे भी ट्राई करिएगा और फिर देखिएगा कि क्लास में आप कितनी जल्दी कर पा रहे हैं। आज के लिए इतना ही करेंगे। जय हिंद।